Hello and welcome to Perfection IAS. आज 24 जुलाई मंडे को हम फिर से अपने द हिंदू न्यूज़पेपर का एनालिसिस करेंगे और ये एनालिसिस का वीडियो upsc 2023 और 2024 प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। आपका स्वागत करते हैं PERFECTION IAS की यूट्यूब चैनल पे और आपको हम बता दें कि ये जो द हिंदू का एनालिसिस आता है डेली का, इसमें हम करंट अफेयर्स प्लस स्टैटिक दोनों चीजें कवर करते हैं and we go through the every dimension of this newspaper और कोई भी ऐसा न्यूज नहीं है जो हम छोड़ते हैं, ठीक है, अनलेस एंड अनटिल वो न्यूज upsc के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ना हो, लाइक जिसका दूर दूर तक कोई वास्ता ना हो upsc से, बस वो एक न्यूज छोड़ देते हैं हम, बाकी हम पूरा अच्छे तरीके से इसका विश्लेषण करते हैं और हर एक न्यूज को बहुत ही सही तरीके से सही मायने में एक्सप्लेन करते हैं, एनालाइज करते हैं, उसके बैकग्राउंड में जाते हैं, उसके फोरग्राउंड में जाते हैं, उसका इम्पैक्ट, उसका वे फॉरवर्ड, ठीक है। अगर क्वेश्चन आया तो कंक्लूजन कैसे लिखना है और क्वेश्चन में अगर ये न्यूज है तो क्वेश्चन के बॉडी पार्ट्स में क्या-क्या लिखना है। इस न्यूज के हर एक एडिटोरियल में हम ये देखेंगे कि कौन सा पॉइंट ऐसा होगा जो प्रीलिम्स में आपका स्टेटमेंट बन सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम देखेंगे कि प्रीलिम्स में स्टेटमेंट कैसे बन सकता है न्यूज से, और क्वेश्चन ये जो एडिटोरियल्स आते हैं इसका बॉडी का पॉइंट क्या है, कौन सा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है, वो सारी चीजें हम देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और पहला न्यूज है, it's from the Manipur again. Manipur has been on the violence from last, uh, two months, last more than two months actually, ठीक है। तो अब जितना भी टाइम हो रहा है वायलेंस का, हमने मणिपुर के इशू को दो बार अभी तक डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, हमारे द हिंदू के एनालिसिस में। प्लस मणिपुर क्राइसिस पे एक फुल वीडियो आएगा, जो ही ये क्राइसिस ओवर होगा, जो ही वहां पे लॉ एंड ऑर्डर वापस एस्टैब्लिश हो जाएगा, देन फुल एनालिसिस का एक वीडियो आ जाएगा, वो हम देखेंगे। नाउ द थिंग इज कि 13,000 पीपल, 13,000 लोगों को अरेस्ट किया गया है, ठीक है, based on the thing that is preventive detention. तो अब हम देखते हैं कि ये Preventive Detention असल में होता क्या है, ठीक है। जैसा मैंने बोला कि Preventive Detention Preventive Detention, ठीक है, क्या होता है Preventive Detention और कैसे हम इसको समझेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से, और आज ही के डिस्कशन में हम इसको क्लियर करेंगे अपने आप को भी, और ताकि हमें दोबारा से ये बार-बार ऐसा इशू ना आए हमारे साथ कि हम इसको बार-बार भूल जा रहे हैं। एक बार के लिए क्लियर करेंगे और हमेशा याद रखेंगे। तो Preventive Detention क्या होता है इसको देखते हैं, और इस डिस्कशन को जितना आप हो सकते हैं उतना शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को रेकमेंड कीजिए कि डिस्कशन लिया करें, क्योंकि उनके एग्जाम के लिए ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। ठीक है, अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि अगर आप आज हेल्प करते हैं अपने दोस्त की without being into the service, तो जब आप डीएम बनिएगा उसके बाद भी आप हेल्प करेंगे उन लोगों की जो आपके कुछ नहीं लगते हैं, तो that is called social service. तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि अगर आप अभी अपने कॉम्पिटिटर की हेल्प करते हैं तो तब भी आप अपने साथी की हेल्प करेंगे, चाहे वो सर्विस में हो या चा-, चाहे वो सर्विस से बाहर हो, दैट्स कॉल्ड सोशल सर्विस। और उसके बाद आता है कंपैशन का लेवल, जिस लेवल पे आप जाके उन लोगों की हेल्प करते हो जिनको आप जानते तक नहीं हो। ठीक है, तो Preventive Detention means a detention of a person, किसी पर्सन को अरेस्ट कर लेना without trial and conviction by a court. ठीक है, इसको कोर्ट में पेश किए बगैर उसको अरेस्ट करके रख लेना और कोर्ट में 24 घंटे के अंदर अंदर पेश नहीं करना, या 24 घंटे के बाद भी इसको, अ, डिटेन करके रखना, इस एक ग्राउंड पे that this is a Preventive Detention. ठीक है, इसको Preventive Detention पे हम अरेस्ट कर रहे हैं। ठीक है, वाई इसको Preventive Detention क्यों बोलते हैं या इस इंसान को अरेस्ट क्यों करते हैं, इस प्रोविजन पे Preventive Detention पे इसको अरेस्ट क्यों करते हैं? Because of his past offences. ठीक है, इसने पास्ट में कुछ ऐसे गलत काम किए हैं, कुछ ऐसा क्राइम किया है जिसकी वजह से इसको पहले ही बंद कर दिया जाता है कि ये आगे और ना करे। So to prevent him from committing offences in future, ताकि ये आगे जाके और ऑफेंस ना करे और क्राइम ना करे फ्यूचर में, तो इसलिए इसको बोलते हैं to prevent him, we are detaining him, that is why it's called Preventive Detention. तो Preventive Detention जो होगा ये कितने महीने तक का हो सकता है? ये 3 महीने तक का हो सकता है। एक इंसान को 3 महीने तक बंद रखा जा सकता है on the basis of the grounds of Preventive Detention. 3 महीने के बाद क्या होगा? अगर 3 महीने के बाद भी इसको रखना है तो there will be an advisory board.
जो रेकमेंड करेगा दैट एडवाइजरी बोर्ड का जो रिपोर्ट होगा उसी रिपोर्ट के बेसिस पे इसका डिटेंशन जो है एक्सटेंड किया जाएगा। नाउ द थिंग इज कि क्या हमारे पास प्रोटेक्शन है इस चीज से बचने के लिए। तो article 22 of the constitution provides protection to the persons who are arrested और डिटेन्ड, ठीक है, that is the right against arrest detention, ठीक है, विच इज इन आर्टिकल 22। तो आर्टिकल 22 के दो क्लॉज, दो पार्ट्स हैं। पहला deals with the ordinary law and second deals with the preventive detention law. अब इसमें दो टाइप्स ऑफ डिटेंशन होते हैं, पहला है Preventive Detention एंड दूसरा है प्यूनिटिव डिटेंशन। तो Preventive Detention तो हमने देख लिया कि पुलिस किसी भी इंसान को सस्पिशन के बेसिस पे अरेस्ट कर लेती है because of his past crimes, because of his past history of crimes, and this arrest is made without, without the warrant of magistrate. ठीक है, तो वारंट के बगैर ही इसको अरेस्ट किया जाता है। Now comes the punitive detention. Punitive detention means detention for detention for the punishment for criminal offences. अगर इसने कोई क्रिमिनल ऑफेंस किया तो उसका पनिशमेंट दिलाने के लिए इसको अरेस्ट किया जाता है। ठीक है, तो this occurs after an offence is actually committed. जब वो क्राइम कर लेगा उसके बाद उसको अरेस्ट किया जाएगा, और the attempt has been made towards the commission of that crime. अगर ये अटेम्प्ट कर लेगा, अटेम्प्ट टू मर्डर और अटेम्प्ट टू सुसाइड, तो ऐसे जो अटेम्प्ट्स होते हैं to crime and attempt to crime, तो उस अटेम्प्ट के बेसिस पे भी इसको अरेस्ट किया जाता है और उसके बाद उसको सजा होती है। डन, अगर उसने लॉ का वायलेशन किया है। तो that is about what preventive detention. और ये वर्ड आया था न्यूज़पेपर में, तो आप देख सकते हो कि हमने इस वर्ड का खुलासा कैसे किया। चलो, तो moving ahead, the Balasore train incident आपने देखा होगा, हम सब ने पढ़ा उस टाइम पे। तो 2 जून 2023 को ये इंसिडेंट हुआ। This was totally shocking incident. Upsc perspective से जब भी ऐसा कोई इंसिडेंट होता है, ठीक है, तो मैं स्टूडेंट्स को हमेशा ये बोलता हूँ कि आपको करना क्या है एक्चुअल में जब भी ऐसा कोई इंसिडेंट होता है, क्योंकि ये इंसिडेंट आप मणिपुर का देख लो और आप ये बालासोर इंसिडेंट देख लो, ठीक है, ये बालासोर इंसिडेंट कम से कम 8 से 10 दिन कॉन्टिन्यूसली न्यूज में रहा, क्योंकि वहां पे ऑपरेशन चला, उसके बाद वहां पे Search for the bodies and then investigation and then all of it happened, ठीक है। बट अगर आप मणिपुर इंसिडेंट देखो तो सेम चीज happen is happening here also again कि मणिपुर में वायलेंस स्टार्ट हुआ, किन दो कम्युनिटीज के बीच में वायलेंस स्टार्ट हुआ, कहाँ कहाँ पे वायलेंस इरप्ट हुआ, कहाँ कहाँ पे बहुत ही सीवियर लेवल पे अटैक्स हुए कुकी कम्युनिटी पे, कुकी जोमी कम्युनिटी पे, मेटीज और उनके क्लैशेस किस किस जगह पे हुए, किस किस डेट पे हुए, किस डेट पे कितने लोग मरे, किस डेट पे कितने लोग अरे ये अरेस्ट हुए या इंजर्ड हुए, है ना। तो वो सारी चीजें जो है हम तब डिस्कस करते हैं या हम तब उनको आ, लिखते हैं, उसमें से दो या तीन पॉइंट्स हम तब लिखते हैं जब ये इंसिडेंट खत्म हो जाए, जब ये वायलेंस खत्म हो जाए और जब ये इवेंट खत्म हो जाए। तो ये जो इंसिडेंट था, ये जो एक्सीडेंट था, इस एक्सीडेंट को हम यूज कर सकते हैं, इस न्यूज को हम यूज कर सकते हैं। यूज क्या, एक्चुअल में हमें ये इंसिडेंट को हाईलाइट करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इतना सीवियर एक्सीडेंट रेलवे की हिस्ट्री में नहीं हुआ है इससे पहले। तो the accident left 295 people dead and over a thousand injured. This is the point which we can use when it comes to the logistical security. जब हम लिखेंगे आंसर इस पे कि that how the security in mobility sector, mobility sector में सिक्योरिटी का कितना रोल है, मोबिलिटी सेक्टर में टेक्नोलॉजी का कितना रोल है, ठीक है, how technology can prevent these things, है ना। If this disaster has happened, है ना, अब, अब चाहे ये आ, किसी इंसान की गलती से हुआ हो या किसी टेक्निकल ग्लिच की वजह से हुआ हो, अब इस सिचुएशन में हम क्या कर सकते हैं, हाउ टू एडवांस और what were the key reasons. देखो ऐसे इंसिडेंट का अगर आपको जानना है तो इसका रीजन जो होगा ना, है ना, रीजन और इसका आ, कि इसको प्रिवेंट कैसे जा, किया जा सकता है, इन दोनों में जो भी टेक्नोलॉजी होगी इस पे क्वेश्चन बन सकता है कहां पे, प्रीलिम्स में, ठीक है। That is a question of prelims, guaranteed बात है। तो यहां से जो टेक्नोलॉजी न्यूज में आएगी वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो यहाँ पे दो सिस्टम्स आ रहे हैं न्यूज में, one is interlocking system and another is electronic interlocking system in railways. Done, that is interlocking system and electronic interlocking system in railways. तो इन दोनों चीजों को देखते हैं कि ये दोनों चीजें क्या है और क्यों इंपॉर्टेंट है और कैसे इंपॉर्टेंट है और इनको याद कैसे रखा जाए, तो वो भी देखेंगे हम यहीं पे। तो पहली चीज है इंटरलॉकिंग सिस्टम।
in railways. Interlocking system क्या होता है रेलवेज में? The interlocking system is actually a crucial safety mechanism. ठीक है, अब ये इंटरलॉकिंग सिस्टम होता क्या है? ये कंट्रोल करता है मूवमेंट ऑफ ट्रेन। क्यों कंट्रोल करता है movement of train? To ensure safe operations. ठीक है, अब ये इंटरलॉकिंग सिस्टम क्या है? इसमें होता है सिग्नल्स प्लस पॉइंट्स, या जिनको हम स्विचेस भी बोलते हैं, प्लस ट्रैक सर्किट्स। ठीक है, अब ये पूरा सिस्टम जो है, जो कनेक्टेड है, इंटरकनेक्टेड है, ये सिस्टम एक सिंक्रोनाइज्ड वे में काम करता है बिटवीन सिग्नल्स, कि रेड सिग्नल है या ग्रीन सिग्नल है, उसी हिसाब से स्विच जो है काम करेगा और उसी हिसाब से ट्रेन को आगे बढ़ा दिया जाएगा या रोक दिया जाएगा या हॉल्ट किया जाएगा ट्रेन की मूवमेंट को, और उसी हिसाब से ये ट्रैक का सर्किट भी कम जो है कंप्लीट होना चाहिए कि एक ट्रैक कनेक्टेड है बराबर या नहीं है। ठीक है, और जो ट्रैक जा रहा है, अगर ट्रेन की मूवमेंट इधर को करनी है तो क्या ये ट्रैक कनेक्टेड है या नहीं है, ये ट्रैक का जो सर्किट है कंप्लीट है या नहीं है, या फिर यहाँ पे आके जो है गाड़ी का कुछ एक्सीडेंट ना हो जाए, गॉड फॉरबिड। तो that is the interlocking system and another is electronic interlocking system. ठीक है, तो अब क्या करेंगे, इसी चीज को इलेक्ट्रॉनिक वे में या कंप्यूटर बेस्ड करेंगे। तो this utilizes actually softwares and electronic components to manage interlocking. ठीक है, तो अब इसमें क्या होगा, इसमें भी सेम तरीके के इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स यूज किए जाएंगे जो कंप्यूटर बेस्ड होंगे। ठीक है, अब उसमें सिग्नल होगा, अगेन पॉइंट्स होंगे या लेवल क्रॉसिंग गेट्स होंगे। ठीक है, तो जहां पे क्या होगा अब कि ये क्या करेंगे, जहां पे भी सिग्नल होगा उस सिग्नल को दूर से डिटेक्ट करेगा और डिटेक्ट करने के बाद it will be all synchronized with a software, और वो सॉफ्टवेयर बेटर मैनेज कर पाएगा इससे कि आप उन सब चीजों को मैनुअली मैनेज कर रहे हो। तो द थिंग इज कि अराउंड 2022 तक अभी तक टू ट्रिपल एट।
2888 stations in India have already been uh, equipped with this electronic interlocking system, which comprises only of the 45% of railway road network. तो 50% मोर देन 55% पे अभी करना बाकी है। तो दैट इज वेयर जहां हम इंटरवीन कर सकते हैं, जहां हम हेल्प uh, कर सकते हैं uh, इस चीज से बचने के लिए। This is where Indian Railways can actually improvise और ये इंसिडेंट्स हमारे बच सकते हैं। तो ये दो टेक्नोलॉजीज थी जो न्यूज में थी। इंडियन रेलवेज के लिए कुछ फैक्ट्स याद रख लो, ठीक है। First is it's world's fourth largest network, ठीक है, और इस पे 8 billion passengers annually. The network has 68,000 kilometers, which has more than 7,000 stations. Done. And the total track length, ठीक है, total track length, इसमें साइडिंग्स आएंगे, यार्ड्स आएंगे, क्रॉसिंग्स आएंगी, सब कुछ आ जाएगा। It is one lakh twenty eight thousand three hundred and five kilometers. ठीक है, factual information for all the state PCS, SSC, CGL, railways, हर एक चीज के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं in the discussion. NIA has filed a charge sheet against nine of the uh, nine which are accused and have a link to BKI and Khalistan Tiger Force. अब ये uh, Babbar Khalsa International BKI and Khalsa and Khalistan Tiger Force KTF, these are the two organizations which have been uh, charge sheeted और कुछ इंडिविजुअल्स हैं जिनको चार्ज शीट किया गया है by NIA on the basis of having uh, links with terror outfits. अब इनका लिंक होगा टेरर आउटफिट के साथ, और ये टेरर आउटफिट क्या है? This is BKI and KTF. अब द थिंग इज हमारे लिए BKI and KTF are less important, but the thing is कि हमें थोड़ा बहुत नॉलेज इनके बारे में होना चाहिए, प्लस हमें नॉलेज होना चाहिए किसके बारे में? एनआईए के बारे में। What is NIA and how it functions, when was it established? तो it's actually a federal agency, मतलब ये सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी है, एंड इट इन्वेस्टिगेट्स क्राइम्स। कौन से वाले क्राइम्स पे ये काम करती है? टेररिज्म, इंसर्जेंसी, and national security measures. ये तीन टाइप्स के क्राइम्स पे काम करती है। Now this federal agency typically has jurisdiction all over the country rather than just individual states और प्रोविंसेस। तो इसका जो जूरिस्डिक्शन है वो ऑल ओवर द कंट्री है, ठीक है। तो इसको कब बनाया गया था? 2009 में बनाया गया था। क्यों बनाया गया था 2009 में? क्योंकि मुंबई टेरर अटैक्स हुए थे। जस्ट रिवाइज विद मी, 2008 में मुंबई टेरर अटैक हुआ था, तो इसके बाद हमने बनाया एनआईए एक्ट 2008 का, और 2009 में ये एजेंसी बन गई और ये agency ministry of home affairs के अंदर आती है, ठीक है। यहाँ तक चीजें क्लियर है, यहाँ तक चीजें क्लियर है। तो अभी इन्वेस्टिगेशन पावर में हमने देख लिया, इसका टेररिज्म है, इंसर्जेंसी है, और this investigates the cases across state boundaries, ठीक है। तो ये एक जगह पे नहीं रुकती है without obtaining prior permission from the state government. जैसे सीबीआई को स्टेट गवर्नमेंट का परमिशन लेना पड़ता है, whether that is one time permission और दी रिकरिंग परमिशन, वो अलग बात है, बट इसको परमिशन नहीं लेना पड़ता है, ठीक है। This also disseminates intelligence related, intelligence related to terrorism. कहीं पे भी कोई भी टेरर अटैक होने वाला हो तो यहाँ से इंटेलिजेंस आती है, ठीक है। यहाँ से एक खबर आती है कि, अ, वी आर इन दी एप्रहेंशंस, हमें लग रहा है यहाँ पे कोई अटैक होने वाला है, हमें लग रहा है यहाँ पे कोई प्रॉब्लम होने वाला है, यहाँ पे कोई वायलेंस होने वाला है, तो वो सारी चीजें एनआईए करती है, ठीक है। तो that is about NIA. And the thing is कि अभी अगर आप देखो तो खालिस्तान से रिलेटेड चार पांच ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनका हमें नाम याद रखना है। पहली है ये बीकेआई, जिसका नाम है बब्बर खालसा इंटरनेशनल। फॉर upsc हमें बस ये नाम याद रखने हैं कि क्या पता खालिस्तान कमांडो फोर्स, नाम याद भी नहीं रखने, बस हमें इतना ध्यान में रहना चाहिए कि हर एक ऑर्गेनाइजेशन में खालिस्तान है, बट एक ऑर्गेनाइजेशन में नहीं है। And fourth one is International Sikh Youth Federation, ठीक है। तो ये जो चार ऑर्गेनाइजेशंस हैं, they have been listed on the first schedule of Of UAPA 1967। अब इनको फर्स्ट शेड्यूल पे लिस्ट कर दिया है किसने, एनआईए ने। अब अगर ये फर्स्ट शेड्यूल पे लिस्ट कर दिया तो इसका मतलब क्या है, दीज आर बैंड ऑर्गेनाइजेशंस, ठीक है। तो इस लिस्ट पे और कितनी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो सारी हमें याद नहीं रखनी है। 42 total organisations are there which are being which which have been banned, ठीक है। तो अब इसमें बस ये नहीं है कि बस खालिस्तान से रिलेटेड है, यहाँ पे वो जैश ए मोहम्मद, हिजबुल मुजाहिदीन, उल्फा और United Nation Liberation Front, Free Pak, KCP, ऐसी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस है, एलटीटीई है और Communist Party of India Marxist Leninist which is the People's War, all its formation and front organisations, Maoist Communist Centre, ये सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं बहुत सारी जिनको बैन कर दिया गया है और जिसमें तमिलनाडु लिबरेशन आर्मी भी आती है। तो there is one more organisation known as the Khalistan Liberation Force, ठीक है, लिबरेशन फोर्स, तो इसको भी बैन कर दिया है किसने, on the basis of this what we were discussing, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। एनआईए ने बैन कर दिया। तो वेस्ट एशिया में जामिया मिलिया इस्लामिया का नया एक सेंटर खुल रहा है, कैंपस खुलने वाला है वहाँ पे। It's a good thing. For sexually abused children the road to rehab is long. ये एक ऐसा न्यूज़ है जो हमारे जिसमें हमें ये समझना है कि एक शॉर्ट आंसर लिखने के लिए भी हम बहुत ही अच्छा एक अप्रोच अपना सकते हैं। तो this author starts with this 14 year old girl जिसका नाम ये रखता है Disha, whose actual name is changed, है ना। अब Disha is the victim of, she is a victim और she is a child who has been sexually abused by a man who was 34 year old. So the thing is ki he uh, talks about this girl and he talks about that how rarely are there is there any financial, emotional or any legal support which is provided for these uh, trauma patients, for these trauma cases, to help them first not to drop out from the school. एक तो ये स्कूल कंटिन्यू कर पाए, दूसरा इनकी फाइनेंशियल हेल्प कर दें कि ये फाइनेंशियली वीक ना पड़ जाएं, ठीक है। और इनके पास जब ये स्कूलिंग कंप्लीट करे तो इनके पास एटलीस्ट ऐसा हो that this girl has financial independence. तो इस बारे में काम करना है, ठीक है। तो then he discusses her case that how much was there done by the child welfare committee and police officials.
However he also highlights here some problem. ठीक है, आप देखो शॉर्ट आंसर है, आपको समझना है, मेंस का ये शॉर्ट आंसर है, और ये प्रॉब्लम्स भी हाईलाइट करेगा, ये सोल्यूशंस भी हाईलाइट करेगा, ये एनेक्डोट भी लिखेगा, और ये मतलब हर एक चीज लिखेगा कि हुआ क्या एक्चुअल में। तो हमें इस आर्ट को सीखना है, ठीक है, कि कैसे लिख रहे हैं ऑथर यहाँ पे। तो one area of the rehabilitation is compensation. तो कॉम्पनसेशन कौन दे सकता है, ठीक है। तो, uh, this Delhi Commission for Women's chairperson, she said that compensation provides immediate support and she believes that it is best to provide compensation at the different stages of her life. ये प्रॉब्लम है, कॉम्पनसेशन एक बार में एक लाख रुपए दे दिए, दे के खत्म कर देते हैं इस केस को, बट एक्चुअल में compensation at the different stages of life should be there, ठीक है। तो वो एक प्रॉब्लम हाईलाइट करते हैं और उसका सोल्यूशन भी देते हैं। Then another aspect of the support is counselling. Counselling यहाँ पे पता नहीं है लोगों को, और काउंसलिंग का, अ, इतना वाइड स्कोप है कि we do not have right counsellors, not for these trauma cases, not only for these trauma cases, but the rest of the cases also. Career counseling नहीं है, काउंसलिंग का बहुत ही ज्यादा वाइड स्कोप है इंडिया में। Then an officer who has worked with minor survivors explains that even before a victim gives a statement before a magistrate, there are several counseling sessions which have to be performed. अब जो ये काउंसलिंग सेशन है, जब ये चाइल्ड के पास जाते हैं पूछने के लिए, उसको रेडी करने के लिए कि क्या आप इसके बारे में बात कर सकते हो या नहीं कर सकते हो, कोई विक्टिम ऐसा नहीं है, कोई इंसान, कोई विक-, वो विक्टिम जो है वो भी इंसान ही है, वो इस चीज के बारे में पहले किसी को बोले, दैट इज ट्रॉमेटिक। जो उसके साथ हुआ वो ऑलरेडी एक ट्रॉमा था, अब वो किसी को बोले that is more than that, फिर उस चीज को एक्सेप्ट करके बाहर आए पब्लिक में या मजिस्ट्रेट के सामने statement they, that is something which is beyond the mental capacities of a human. इसको समझना है, उस चीज के लिए काउंसलिंग जरूरी है, and that is where the counsellors come in picture. But the problem is कि अगर ये काउंसलिंग ठीक से नहीं हुई और ये पुलिस सर्वेलेंस रहा और ये पुलिस 24 घंटे उनके पास आए, तो then this author says that this creates a double stigma, and this stigma of rape and police visits. पहला स्टिग्मा था that she was raped, second stigma is that now the police visits are there. अब उनको तंग किया जा, तंग नहीं किया जा रहा है, अब उनकी फैमिली को उस स्टिग्मेटिक पर्सपेक्टिव से देखा जा रहा है, ठीक है। तो this is where the family starts denying the incident, और वहां पे जो है ये पीछे लेना चाहते हैं कि ठीक है जो हो गया वो हो गया, उस पर मिट्टी डालो, आगे बढ़ते हैं, लाइफ जीते हैं। तो plus this woman in her entire life should be supported for the financial independence. And he also provides a way forward, that is first sex education and then menstruation, sex, sexuality, gender, safe sex, unsafe touch and All of these things must be taught to parents. First, this should be taught to parents and then this thing should be taught to the children. ठीक है कि what is good touch and what is bad touch. So this is how we write answers and this is how we understand an issue actual में. So learn some things from here. Uh, this will help you a lot in your preparation moving forward. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको हमेशा बात करने का जरूरत नहीं होता है ना। It's always that once you start talking, it should not be a monotonous or it should not be a one-way conversation. You should go beyond your words and you should speak where you give and receive countless non-verbal clues every day. चाहे उसमें facial expression हो, वो gestures हो, वो eye contacts हो, this is all about your personality development and this is all which will help you in interview. तो इसको पढ़ो, अपने इंटरव्यू को तैयार करो, क्योंकि आप ऑलरेडी उस प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए हो जहां से आपका प्रीलिम्स और मेंस का सारा हेल्प आपको मिल जाएगा। Just believe this thing that you will get enough help. और अगर आपको तब भी कोई दिक्कत आता है तो ये हमारा नंबर है, इस नंबर पे कॉल कीजिए और इस नंबर पे डायरेक्ट मेरा नाम पूछिए, तो ये आपको मुझसे कनेक्ट करवा देंगे and then we will help you in better ways. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Now comes an editorial from the international relations, very very renowned author of this editorial, Happymon Jacob, जिनको बहुत ही ज्यादा माना जाता है, उनके थॉट्स को माना जाता है इंटरनेशनल रिलेशंस में, and how he suggests reforms in Indian foreign policy. Very much, very much, uh, like, uh, respected and very much, uh, credible author, जिसको आप समझ सकते हो। Now the thing is कि आपके आईआर के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट उनके लिए है जिनका पीएसआईआर ऑप्शनल है। Now the dilemmas of India's great power ambitions, कि India has this ambition of becoming the great power. How India can become a great power and what are the dilemmas जो इंडिया फेस कर रहा है while stepping forward to become a great power. कि इंडिया को ग्रेट पावर बनना है, है ना, बट इसके सामने कुछ ऐसे चैलेंजेस है जो ये फेस कर रहा है और उन चैलेंजेस को ये टैकल कर लेता, बट देयर आर डायलेमास कि पहले should I go for A और should I go for the B. ठीक है, तो India has these dilemmas that should I attempt hunger, poverty, upliftment, infrastructure, or should I go for global politics, Russia, Ukraine, US reform, U, UNSC reforms, UN reforms, or should I go for WTO reforms? Should I go for space technology, space militari-, militarization, or should I go and play the part as the, uh, broker of deals or as the one who is a mediator of deals between Russia and Ukraine, Armenia, Azerbaijan, or any such like, uh, international disputes? Should I go there or should I be here only, uh, solving the domestic issues? So these are the dilemmas जो हैप्पी मोहन जैकब यहाँ पे highlight करते हैं. Now going through the editorial bit by bit, word by word, इस editorial को बहुत अच्छे से पढ़ना है. तो what kind of global power will India be? कैसा बनेगा? तो there are those who argue, uh, there are some people who argue on the basis of pessimistic views that India should aspire to be a great power and assert its growing power internationally. But others argue that it should focus on uplifting millions of the people above the poverty line. It should improve its governance and reconcile within the country before venturing into making a better world. कि ये, अ, दुनिया को सुधारने से पहले अपना घर सुधारे, वही बेहतर है. ठीक है. Some people believe in that, but some people believe in this thing that no, India should be a great power. It should aspire for being a great power and it should assert its growing power internationally. Now, the thing is, uh, Happy Mohan Jacob says that these two perspectives, 1 and 2, these are false binary. इस चीज को याद रखना है that these are false binary. This is something which he talks about. और जब आप यही चीज लिखते हो that according to Happy Mohan Jacob, है ना, according to Happy Mohan Jacob, these things or these, uh, uh, the two perspectives for India's development, according to Happy Mohan Jacob, the two ways of India to be the global power, these are two false binaries. So, notwithstanding equally faulty, that is hyper-nationalist and deeply pessimistic narratives, the story of the rise of India and the attendant challenges must be proactively and critically challenged, engaged. So for the kind of the power India would become will not only define the future of the world. तो ये बोलते हैं कि इंडिया कैसा पावर बनेगा, इंटरनेशनल पावर कैसा इंडिया बनेगा, ये बस वर्ल्ड का फ्यूचर डिसाइड नहीं करेगा, ये इंडिया की 1.4 बिलियन पॉपुलेशन का भी फ्यूचर डिसाइड करेगा। That is how can India make its population a better human or a better citizen in the international governance. Now he talks about, और अब हैप्पी मोहन जैकब दो कंपैरेटिव एनालिसिस देते हैं, that is about 1991 and 2003, कि उस टाइम और इस टाइम का अगर हम कंपैरेटिव एनालिसिस करें तो कितना डिफरेंस है।
तो ही टॉक्स अबाउट 1991 में हमारे पास क्या-क्या प्रॉब्लम्स थी। India was weak, India was poor, India was deeply beleaguered और हमारे पास बस एक्सचेंज रिजर्व्स 5.8 बिलियन डॉलर्स के थे। हमारा जीडीपी 270 बिलियन डॉलर का था और हमारे पास बस 846 मिलियन की पॉपुलेशन थी। Around 50% of this population was very much poor, ठीक है। बट उसके बाद इसी जगह पे जहां पे इंडिया इतना ज्यादा पुअर था, इसी टाइम पे इंडिया के ऊपर इतने ज्यादा थ्रेट्स थे कि सबसे पहले एक चीज थी दैट इज न्यूक्लियर वॉर होने वाला था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, क्योंकि अगर आपको पता हो तो इसके बाद ही हमने पोखरण टेस्ट किए। Violence in Kashmir was at peak, collapse of India trusted partner Soviet Union, जिसके साथ हमने फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन कर रखी थी, वो सोवियत यूनियन डिक्लाइन कर गया, ठीक है, वो सोवियत यूनियन डिसइंटीग्रेट हो गया। Then strained relations with United States, because उस टाइम पे United States was more tilted towards Pakistan and Afghanistan. It was more towards countering the communism than to empowering India and democracy, ठीक है, उस टाइम की कहानी वो थी। नाउ द थिंग इज कि उस टाइम पे India was on a close watch by American officials that India should not do this, Pakistan should not do that, nuclear weapons, nuclear plans और सैंक्शंस उसके बाद। तो these were the issues of India at that time. But अगर हम वहां से उठ के आज के डेट में आए, when it comes to 2023, तो आप देख सकते हो that India has grown its foreign exchange reserves to 600 billion dollars and a war with Pakistan is not something जिसको हम अब डर रहे हैं कि हाँ पाकिस्तान के साथ वॉर हो जाए तो हो जाए, हम डरते नहीं है। We do not lose our sleep over that. China has taken that place although, but the thing is कि that too is being managed on the diplomatic tables, है ना। चाइना को मैनेज करना that is something different, but here is something कि we do not lose our sleep in this thing कि uh, this uh, there will be a war with Pakistan. तो India has uh, uh, like uh, developed or India has uh, uh, immense growth in its uh, defense capabilities at this point of time. Then India is ranked as world's fifth largest economy. India's nominal GDP is more than $4 trillion. It is, it's about to uh, touch $4 trillion. Currently, it's 3.4 or 3.5 trillion dollars. So it has one of the largest militaries in the world. ठीक है. We have more than 100 nuclear weapons at this point of time. We have United States as India's closest friend. We, New Delhi has been enjoying a strong relationship with several powerful states of the world.
India is being sought as the visionary investments which were made from past till now. और अभी क्या है, अभी इंडिया को ये पूछा जाता है इंटरनेशनल अफेयर्स में, इंटरनेशनल रिलेशंस में, that India is currently being considered as a swing power, ठीक है, कि जिसकी हित में इंडिया जाएगा they will gain from the low hanging fruits because of the India's strategic location and the, uh, the way India plays both sides with the great elan. ठीक है, तो इंडिया का जो ये, अ, तरीका है, इंडिया की जो ये फॉरेन पॉलिसी है, that is playing the part of mediator. और जब आप देखो तो द ग्रेट पावर पॉलिटिक्स में जो अगर आप देखो अभी, अ, रशिया यूक्रेन का डिबेट है ना, रशिया यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट, तो India's role in world politics gets renewed here, that India can be that mediator in this great power politics. Then US and the wealthy West nations want India on their side, ठीक है, क्योंकि वो हमेशा इंडिया को बोलते हैं कि you too should impose, uh, these, uh, sanctions on Russia, you too should condemn the war, and India has condemned the war. That's something which is secondary question, but they offer, they ask for these, uh, things, and the West always tries to bring in India on its platter. Then comes to the Russian Federation, और रशिया इंडिया को अगर आप देखो तो चीपेस्ट ऑयल सप्लाई कर रहा है। Russia is trying to make India as its trusted partner. So that is how कि India is now sought after. पहले क्या था, India was trying to, uh, gain the, uh, this, uh, trust, to gain the trust or to gain the benefits from Russia signing the friendship treaty, or from the US and asking for US, okay, we will sign all the agreements and then, uh, this and that. It was just gaining the, uh, trust, or it was just trying to have that partner or have that power on its side. But अगर आप अभी देखो तो India's position has comparatively increased immensely. Then comes that New Delhi increasingly uses the language of mediation in the global crisis, और India has emerged as a major pole in the world politics. इन चीजों को याद रखना है, ठीक है, being a major pole और being a bargaining power, तो ये सब चीजों को याद रखना है। Whether New Delhi is actually punching above its weight or not is something only time will tell. तो punching above its weight or punching below its weight, it's something which are the terms used in bargaining in international relations, ठीक है। तो ऐसी ऐसी चीजें और ऐसे ऐसे वर्ड्स, ऐसे ऐसी फ्रेजेस को याद रखना और आपके आईआर के आंसर में यूज करना, this is something which is, uh, the pearls in a jewel, pearls in a crown. ठीक है, आपके ताज में जो मोतियां होते हैं वो मोती ये वर्ड्स और ये स्टेटमेंट्स होते हैं, ठीक है, जिनको आप यूज कर सकते हो। The other side of this great power story is that the GDP per capita of India, अब ये दिखाते हैं that where is India lacking, है ना। पर कैपिटा जीडीपी हमारा बांग्लादेश से कम है। GDP and military strength however are not, do not equal the wellbeing of the country's citizens, ठीक है। और then he talks about the infrastructural and governance issues in India, कि ease of doing business पे we have improved, but हमारा जो business यहाँ पे start होता है उसमें भी पहले ब्राइब लगता है। 10 से 15 दिन की बारिश ने ही cap, national capital territory Delhi को अपने घुटनों पे बिठा दिया। दैट इज कि अगर आप देखो तो बहुत सारा पार्ट दिल्ली का बंद हो गया था और ट्रैफिक की मूवमेंट नहीं हो रही थी। Again there is Yamuna on rise today also. हमने देखा कि यमुना में फिर से वो थ्रेट का अलार्म आ गया that it may breach its mark. तो दैट इज समथिंग कि जहां पे ये बोल रहे हैं that where are the actual issues, infrastructural issues, where are the issues with military welfare, citizen welfare. और it says that Indian politicians, they the involvement in foreign policy to Indian politicians is something like a luxury which they cannot afford. ठीक है, तो they have this luxury and they cannot afford it. They are aspiring for it that uh, they should intervene in foreign policy, but this is something which they cannot afford, है ना। तो why why they cannot afford? Because they are beset in their domestic issues, है ना। तो being bereft in these uh, domestic issues uh, is something which makes the interventions or which makes the foreign policy very much uh, uh, like too much costly for them, ठीक है, to afford it. Now the thing is, uh, another concern in India is to reduce poverty and improve the well-being of millions of the Indians. Plus, when the political class gives scant attention to country's foreign and security policy, the foreign policy is actually now managed by what? By the career bureaucrats. ये वो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं जो आईएफएस में जाते हैं, इंडियन फॉरेन सर्विसेज। तो जो ये ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, they are managing what? The foreign policy. क्यों मैनेज कर रहे हैं? Because I told you ना, this is something which is too much costly for politicians to engage because of all their domestic issues. तो this will uh, this will lead the foreign policy to be on the autopilot mode. ठीक है, तो इसको भी समझना जरूरी है that the foreign policy is now being On an autopilot mode. So then the presence of a weak economy also tempers the India's elite appetite for external engagements. Or then this appetite has grown but does not change the fact that the political class can also can only allocate so much attention to foreign security, foreign and security policies. If the country is economically weak, the large section of the population are living in poverty. So weak domestic economy prevents politicians from allocating adequate resources for foreign policy objectives. और जिसका ये highlight देते हैं that 0.44% of the government overall budget is allocated to MEA. समझे? अब आया समझ कि यहाँ पे जो ये बोल रहे हैं that politicians cannot afford foreign policy, है ना, it is something which is luxury for them. Why cannot they afford this uh, foreign policy? Because of this thing कि उनके वीक इकोनॉमी होने की वजह से, डोमेस्टिक इकोनॉमी वीक होने की वजह से ये सब चीजें हो रही है। However, what should India do? India should embrace the power. Power is something which should be embraced. जिसके पास भी पावर आ रहा है, जो भी पावर एस्पायर कर रहा है, it should have that power. It should be embraced always. So India should not refrain from shaping the global order. India refrain. So should India refrain from shaping the global order? No, it should not. Or should India continue to assert its place in the world and aspire to be a great power, even though India has domestic inabilities? क्योंकि ये डोमेस्टिक इनेबिलिटीज हमारे पास यहाँ पे भी थी ना, we had these domestic inabilities यहाँ पे भी, और अगर हमने इन चीजों के साथ साथ अपना इंटरनेशनल लेवल पे इंक्रीमेंट नहीं किया होता तो हम आज इस लेवल पे नहीं पहुंचे होते जो ये वाला लेवल है, ठीक है। तो इसलिए India should not do these things, ठीक है। What India should do rather, that is it will be a strategic blunder. However, India, this is something that if you are not the rule shaper then you are the rule taker. तो अगर आप इंटरनेशनल स्फीयर्स में इन्वॉल्व नहीं होते हो एज रूल शेपर, तब तो आप यही बोलोगे कि जो वहां पे हो रहा है वो होने दो और हम भी उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे। तो इसलिए इंडिया को इन्फ्लुएंस करना चाहिए द ग्लोबल ऑर्डर। एंड अब ये कैसे करेंगे? तो debt restructuring, geopolitics, geo economic interests, economic growth and security environment को ग्रो करके, इन सब चीजों पे बात करके, डेट रिस्ट्रक्चरिंग करके, क्लाइमेट चेंज पे इनिशिएटिव्स लेके, ग्लोबल ट्रेड को ज्यादा से ज्यादा ट्रांसपेरेंट और फ्री ट्रेड बनाने के लिए, non proliferation of nuclear technology उस पे सपोर्ट करके या उसका उस पे काम करके। So whether it likes it or not, India's impact on the world order is given, is a given. तो इंडिया का इम्पैक्ट पड़ेगा। As it is said that twenty first century.
is Asian century and particularly Indian century. तो इसको याद रखना है। So India's ability to shape international politics must also be the reflection of its domestic context. अगर आप इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हो रहे हो तो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में भी उसका नजर आना चाहिए, ठीक है, reflection. And its global engagements must necessarily be geared towards the wellbeing of its people. कि अगर आप ग्लोबल लेवल पे एंगेज हो रहे हो, वो इसलिए एंगेज हो जाओ कि आपके लोकल लेवल पे जो फार्मर्स है उनका हेल्प हो जाए। Just like the simple example कि आरसीईपी हमने ज्वाइन नहीं किया, क्यों नहीं ज्वाइन किया? Because of the farmer community and the MSME community and not allowing the free movement of labour. ठीक है, जब ये सब चीजें नहीं हुई थी, दैट वाज द केस। यहाँ पे फार्मर्स को डेयरी इंडस्ट्री इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की इफेक्ट करती है एमएसएमईज में, चाइना की इंडस्ट्रीज या जापान की इंडस्ट्रीज यहाँ पे इफेक्ट करती और फ्री लेबर को इंडिया से बाहर नहीं जाने दे रहा था। तो ये चीजें देख के we did not attempted for this global step or this step in the international relations. And same is the case, हम रशिया, यूके, यूरोपियन यूनियन, बहुत सारी कंट्रीज के साथ, फ्रांस के साथ, we do MOUs, we do agreements, but we need to always keep this thing in mind that the well-being of its people has to be on the priority. ठीक है, तो यहाँ पे दो वर्ड्स यूज किए हैं इनने, hubris and officious vanity. ठीक है, तो hubris means the fact of somebody being too proud. ठीक है, तो <coughs> सॉरी, तो we should not be strategically, uh, having this autarky, that is कि हम पीछे रहें, है ना, कि हम, uh, हमारे पास ये ऑप्शन नहीं है कि हम स्ट्रैटेजिक ऑटार्की को एक्सेप्ट करें या अडॉप्ट करें। Rather nor the India's assertiveness nor should be there India's assertiveness on the global stage. और इंडिया अगर अपनी पावर का असर्टिवनेस दिखाता है और इंडिया का पावर इंक्रीज हो रहा है एट द ग्लोबल स्टेज, तो this is not something which should be nationalistic hubris. ठीक है, कि जहां पे हमें प्राइड हो, ठीक है, नेशनलिस्टिक प्राइड हो that India is doing this, this, this great in international relations, because there is too much great to be done more for India. India has to emerge as something which we call as torch bearer. ठीक है, इंडिया को रास्ता दिखाना है पूरे वर्ल्ड को। तो this is just a starting and just a beginning for India.
uh, in the international affairs. तो इतना ज़्यादा भी ये नहीं करना है हमें that we go too much deep in the just हमें बस ये गलत फहमी रहे कि हम इतना ज़्यादा कर रहे हैं, इतना ज़्यादा कर रहे हैं, वो नहीं करना है। This should not be the this we should not be having that autarky and all. ठीक है, तो लेट्स मूव फॉरवर्ड. ठीक है, there was this editorial. This is the downhill driving, and uh, this editorial is about uh, shrinking of the trade. ठीक है, तो actually in 2022-23 India's exports are off to a rocky start this year, and this is highlighted कि exports India के कम हो रहे हैं या decrease हो रहे हैं। However, अगर आपको यहाँ पे देखना ही है तो यहाँ पे reasons क्या रहे हैं इस चीज़ के, उनको देखना ज़रूरी है। And reasons have been there the largely driven by the prevalence of lower commodity prices. Lower commodity prices, import bill decrease हो गया due to Russia-Ukraine conflict. Export and excluding the gold and imports, the value of shipment coming into the country is down 10.5%. Plus, subsequently or sequentially, the decline in non-oil and non-gold imports has accelerated. ठीक है, तो decline हो रहा है। Now India should be, uh, because the domestic demand is less, and India should be ready to again intervene in the market. Then comes the service sector. Service sector exports are still growing, but a far more somber pace. ठीक है, तो slow down है pace, और the IT measures जो यहाँ पे हैं who drive most of these in, uh, tangible exports, वो थोड़ा सा हो रहे हैं downcast. ठीक है, तो अब ये सब चीजें क्यों हो रही है? Because of the frail global demand. पहला तो ग्लोबल डिमांड कम है, दूसरा uh, the trade flows have been directly hurt by the foreign direct investments and tightening of the monetary policies. तो ये कुछ ऐसे uh, चीजें हैं, कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो यूजुअली upsc यूज करते हैं अपने प्रीलिम्स के क्वेश्चंस में। ठीक है, कि uh, a decline in the service sector can be caused due to these causes, एक दो तीन चार कॉजेस, है ना। अब वो कॉजेस आपके स्टैटिक में भी लिखे होते हैं और कभी-कभी उन कॉजेस में चेंज आ जाता है इस न्यूज़पेपर में। ठीक है, जैसे अगर आप यहाँ पे देखो, tightening of monetary policy can exacerbate the financial market volatilities. ठीक है, कि अगर मॉनेटरी पॉलिसी टाइटन हो गई तो फाइनेंशियल मार्केट में दिक्कत आ सकता है, है ना। अब फाइनेंशियल मार्केट में वॉलेटिलिटी आ सकती है टाइटनिंग से भी और एक्सपेंशन से भी, बट तब जब ये चीज एक्सट्रीम लेवल पे जाए, जब बहुत ही ज्यादा टाइटनिंग करें कि पैसा ही ना छोड़े मार्केट में, जब बहुत ज्यादा एक्सपेंशनरी कर दे कि बहुत ही ज्यादा पैसा छोड़ दिया मार्केट में, तो फाइनेंशियल मार्केट वॉलेटिलिटी आ जाएगी। ठीक है, हाउएवर सिंक्रोनाइज्ड एंड Well maintained monetary policies are better for economic growth. ठीक है, तो आगे चलते हैं। A new pronoun for artificial intelligence, not that much important. हाँ, आप ये पढ़ सकते हो आर्टिकल अपने आप से, और मुझे ये आर्टिकल उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लगा। Rather I found this article very much important for us to understand, because हम इंटरनेशनल रिलेशंस में उतना ज़्यादा uh, ध्यान देते नहीं है, और जब क्वेश्चन आता है इंटरनेशनल रिलेशन से तब हमें थोड़ा सा फिर मुश्किल हो जाता है इसको अटेम्प्ट करना, पर्टिकुलरली हमारे नेबरहुड में। ठीक है, तो नेबरहुड के क्वेश्चंस हम थोड़ा सा अवॉइड ही करते हैं यूजुअली, मैंने ऐसा देखा है। ठीक है, और अगर हम देखें तो upsc के सिलेबस में साफ लिखा हुआ है इंडिया एंड इट्स नेबरहुड। ठीक है, तो हमारे मैरीटाइम नेबरहुड में थाईलैंड आता है। तो अगर आप देखो तो Thailand has been in news from past बहुत टाइम से। क्यों? क्योंकि अगर आपको याद हो या अगर आपको थोड़ा सा भी पता हो और आपने थोड़ा सा भी पढ़ा हो तो more than twenty charters and constitutions have been signed in or have been adopted and passed and made in Thailand. ठीक है, अब दिक्कत क्या है यहाँ पे, Thailand has been the most politically unstable nation. ठीक है, बहुत ही ज्यादा पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है इस नेशन में। अब दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि अगर आप थाईलैंड को ध्यान से देखो तो मई 2014, मई 2014 <clears throat> से रिसेंट स्टोरी है, अगर उससे पीछे जाना है तो 1932 से स्टार्ट करना पड़ेगा। ठीक है, 1932 से बहुत ही लंबा पड़ जाएगा। एक्चुअल में हुआ क्या था, 1932 में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की <clears throat> बन गया था क्या, थाईलैंड, और यहाँ पे पहला रिवोल्ट किया था थाईलैंड में, और यहाँ पे पहली बार Thailand adopted a constitution and it became a constitutional monarchy. ठीक है, अब कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनने के बाद 2014 तक, ठीक है, 2014 तक, 2014 मई तक Thailand was a constitutional monarchy. तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब क्या है, यहाँ पे PM was head of government and monarch was head of state, and plus there was judiciary also which was independent. Done, यहां तक क्लियर हो गया 2014 मई तक। बट 2014 मई को कूप डीटेट होता है, कूप डिटाट। अब कूप हो गया तो क्या किया, military took over the power. ठीक है, और ये मिलिट्री ने कूप कर दिया तो इन्होंने क्या किया, अभी तक जो कॉन्स्टिट्यूशन चल रहा था वो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन था, वो 2007 वाला कॉन्स्टिट्यूशन था।
और इसको रिवोक कर दिया। अब ये कॉन्स्टिट्यूशन खत्म हो गया, तो अब क्या चलेगा फिर? मिलिट्री रूल। और ये मिलिट्री रूल चला कब तक? ये चला 2019 तक, ठीक है। और 2019 में क्या हुआ? 2019, 16 जुलाई 2019 को नया कैबिनेट बना, ठीक है, नया कैबिनेट बना जिसमें गवर्नमेंट बनी और गवर्नमेंट चल रही थी यहाँ पे अभी किसकी? 2019 के बाद गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट चल रही थी किसकी? गवर्नमेंट चल रही थी फ्यूचर फॉरवर्ड पार्टी, ठीक है। तो ये 2019 की बात है, 2019 की बात। 2019 के बाद 2020 और 21 में there were protests by this Future Forward Party against the PM, जो इस टाइम पे पीएम था, whose name was Prayut Chan Ocha, ठीक है, एंड द मोनार्किकल रिफॉर्म्स। अब यहाँ पे इनने बोला कि एक तो इस पीएम को हटाओ, फ्यूचर फॉरवर्ड पार्टी ने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट किया कि इस पीएम को हटाओ प्लस मोनार्किकल रिफॉर्म्स हटाओ, मोनार्किकल रिफॉर्म्स लेके आओ। अब इस टाइम पे जुडिशरी ने नवंबर 2021 में ये प्रोटेस्ट चल रहे थे, जुडिशरी ने बोला that all the protests and movements that are in the country, जितनी भी प्रोटेस्ट या मूवमेंट्स चल रही है कंट्री में, उन सबको खत्म कर दो। तो इन्होंने एंड कर दिया, end to all the movements they ordered, ठीक है, and end to all the movements, और ये एंड हो गया। और उसके बाद क्या बोला, it declared all of the movements as unconstitutional, ठीक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल। और इसको बोला गया now that this is a judicial coup, ठीक है, कि अब जुडिशियरी ने कूप कर लिया और जुडिशियरी ने पूरी गवर्नमेंट को हथिया लिया। हाउएवर सितंबर 2012, 22, सितंबर 2022 में there was, uh, there are the in the judiciary also, uh, Thailand में there is, uh, the top court और the federal court, और उसके बाद नीचे नीचे there is constitutional court also which decides the matters of constitution, and this constitutional court इसने डिसाइड किया और इनने एक डिसीजन दिया दैट जो ये पीएम है, ठीक है, whose name is Prayut Chan-o-cha, he will stay in the office.
ठीक है, because his term has started in 2017, after in 2017 के बाद जब कॉन्स्टिट्यूशन आया 2017 के बाद इसका टर्म स्टार्ट हुआ और अभी इसका टर्म चलेगा और ये टर्म चलता गया और 2023 में वहां पे दोबारा से इलेक्शंस हो गए। ठीक है, अब 2023 के इलेक्शंस में, और 2023 के इलेक्शंस कब हुए? ये अभी हुए थे मई में। ठीक है, 2023 इलेक्शंस इन थाईलैंड, और इसमें जो है एक नई पार्टी आई जिसका नाम था द मूव फॉरवर्ड पार्टी, जिसका प्रेसिडेंट था जिसका नाम था पीता लिमजरोन rat, and this came to majority. ठीक है, plus there is one more party जिसका नाम है Pheu Thai, and this party came into opposition. This party ruled in 2011 के इलेक्शंस में और 2019 के इलेक्शंस में this party was in majority. ठीक है, but currently this is in opposition. यहाँ तक क्लियर है चीजें जितनी भी थी किसके लिए, इंडिया थाईलैंड के थाईलैंड के पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स को लेके जितनी भी चीजें थी वो यहाँ तक क्लियर है। तो अभी 2023 का जो मई का सीन था, जो मई का इलेक्शन हुआ, उस इलेक्शन के बारे में या उसके जो रिजल्ट्स हैं उसके बारे में यहाँ पे ऑथर कुछ लिखते हैं that how actually this uh, has changed the paradigm in the uh, in this country which is Thailand. So it says that first in the parliamentary elections in May, और हुआ क्या यहाँ पे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट्स, और यहाँ पे इन्होंने क्या किया दैट दिस पार्टी जिसका नाम था the move forward and the pro and the Pheu Thai party, they are both pro democracy parties, और ये जो पार्टीज हैं they have set up a new paradigm, और इनने बोल दिया that while all the establishments, all the other establishments, all the other parties did poorly, yet the Thai military went after the architect of the opposition. जो पीता लिमजरोनरैट था उसके अगेंस्ट में थाई मिलिट्री वेंट, और उन्होंने क्या बोला दैट इनका एक प्रॉमिस था during the election campaign that they will end all the cycle of coups and they will scrap all the military drafted constitutions. ठीक है, और इन्होंने क्या बोला था that he will also amend their controversial lese majesty law. अब ये सेम चीजें हैं जो पहले प्रोटेस्ट में बोल रही थी कौन, फ्यू थाई पार्टी। ठीक है, जो यहाँ पे पीएम प्रयुत चान-ओचा के अगेंस्ट में पहले पार्टी या मोनार्किकल रिफॉर्म्स के लिए द फ्यूचर फॉरवर्ड पार्टी जो बातें बोल रही थी वही चीजों के ऊपर this Pita Limjaroenrat started the election campaign और उन्होंने इलेक्शन जीत लिया। And now the thing is कि अभी प्रॉब्लम कहाँ पे आ रहा है? प्रॉब्लम ये है कि इन दी In such a scenario इनने मेजॉरिटी भी लेके आए, बट प्रॉब्लम ये है, प्रॉब्लम वहाँ के सेनेट में है, ठीक है, because in parliament the Thailand in the Thailand there is a 750 member bicameral parliament जिसमें 500 एमपीज होते हैं और 250 सेनेटर्स होते हैं which are appointed by the military, और सेनेटर्स की मेजॉरिटी भी चाहिए होती है। Candidate needs support of 376 lawmakers to form the government. However, ये जो पीता लेम, पीता है, पीता लेमजेरोनॉट, उनको जो पहले अटेम्प्ट में <clears throat> सपोर्ट मिला था, he only got 13 votes from the Senate. Why? Because Senate is major, uh, dominated by military. The senators are appointed by military. So that is where the Constitutional Court came up and उन्होंने बोला कि पार्लियामेंट को सस्पेंड करो और अभी the uh, uh, the one who has uh, been in the position to gain the majority in the uh, in the assembly, ठीक है, जिनको लोअर हाउस में 500 इलेक्टेड एमपीज में से majority milli of 376, he has been uh, charged with the violation of electoral electoral laws for not disclosing his shares in a media company which was running there. So that is how this state is still in that uh, controversy and in that problematic state. But the problem here is कि हमें इसमें पढ़ना क्या है, हमें इसके बाद इस सिनारियो को समझने के बाद ये समझना है that India Thailand relationships are very much India Thailand relations. These relations are too much uh, important for India because अगर आप देखो तो यूपीएससी पर्सपेक्टिव से भी 75 इयर्स रिलेशंस पूरे हो गए हमारे, 75 इयर्स का रिलेशन पूरा हो गया हमारा किसके साथ, थाईलैंड के साथ। कब हुआ? 2022 में। And there is Thailand's Look West policy and India's Act East policy, ठीक है। तो दो चीजें हैं, एक लुक वेस्ट पॉलिसी है और एक्ट ईस्ट पॉलिसी है इंडिया की। And both the countries are brought together and brought closer at different multilateral platforms, जहां पे आसियान आता है, है ना, ईस्ट एशिया समिट आता है, बिम्स्टेक आता है और इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन आता है। Then there is also Asia Cooperation Dialogue and there is Mekong Ganga Cooperation. तो इतनी सारी मल्टीलेटरल प्लेटफॉर्म्स है जहां पे इंडिया और थाईलैंड साथ में है। इंडिया और थाईलैंड की रिलेशनशिप्स को लेके थोड़ा सा और हम यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखेंगे और सबसे recent most point is that कि 75 ईयर कंप्लीट होने पे there was a two day visit where the foreign secretary of Thailand visited India to meet the Indian Foreign Secretary Mr. Saurabh Kumar and conducted sixth India Thailand Foreign Office consultations. ठीक है, और उसके बाद आप आगे चलोगे तो आपको ये समझ आएगा that the India Thailand relationships are historical in nature. Cold War से ही हमारे रिलेशनशिप्स स्टार्ट हो गए थे। पॉलिटिकल रिलेशनशिप्स में we have been supporting the Act East policy which was launched in 2014, which had boosted the bilateral relations a lot, जिसमें हमने जॉइंट कमीशन भी एस्टैब्लिश किया है और जॉइंट कमीशन मीटिंग भी होती है इंडिया और थाईलैंड के बीच में। और लास्ट मीटिंग हमारी 2019 में हुई थी, which was the eighth round of this meeting. Defence में हमारे पास 2012 का एक एमओयू है डिफेंस कोऑपरेशन पे और हम कुछ एक्सरसाइजेस भी करते हैं जिसमें कोबरा गोल्ड आती है, ठीक है, और मैत्री, ठीक है, and Maitri is a bilateral exercise between armies of both the states, both the nations. 2006 से ये स्टार्ट हुई थी। इंडिया पैसिफिक और Asia Pacific military gives India a status of an observer plus category, ठीक है, ऑब्जर्वर प्लस कैटेगरी का स्टेटस मिला है इंडिया को। एंड देन देर इसमें किसमें कोबरा गोल्ड में इंडिया को this this is actually an Asia Pacific military exercise. This is largest multilateral military exercise in Asia Pacific region और इंडिया को यहाँ पे ऑब्जर्वर स्टेटस मिला हुआ है, ठीक है। Plus there are bilateral trade ties with 40 Indian companies have invested in Thailand, जिसमें टाटा है, टीसीएस है, Tech Mahindra, Dabur, Kirloskar, these are Indian companies who have invested in Thailand and there are other countries who are from Thailand and invested in India. तो दी टूरिज्म पर्सपेक्टिव अगर आप देखो तो there are around 300 weekly flights which connect Indian cities and Thailand. And Thailand is a prime Buddhist pilgrimage site, uh, uh, location जहाँ पे pilgrimage के लिए जाते हैं. Plus there is one more thing which is Myanmar, Thailand trilateral highway.
that is India Thailand, India Myanmar Thailand trilateral highway जो हम बना रहे हैं, plus there is Asian highway network and there is BIMSTEC framework also जहां पे हम काम कर। एजुकेशन सेक्टर में भी 72 scholarships are provided to the students from Thailand. तो I guess that's enough for this thing for India Thailand relations. और इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अपने एडिटोरियल सेक्शन में, and not that much important of a news. And Telangana, ठीक है, keep these things in mind always. And first is that the tax evasion by Chinese smartphone companies has been 9,000 crore in 2018 से 2022 तक, इतना ज्यादा टैक्स इवेजन हो रहा है इन फोन कंपनीज के द्वारा। Then comes the Indian citizenship का renouncing, and uh, to a reply by Dr. Jaishankar, he has said that 87,000 people has renounced their uh, citizenship and around 17 lakh people have renounced their Indian citizenship since 2011. ठीक है, तो आपका यहाँ पे असाइनमेंट होगा कि आप सिटीजनशिप के आर्टिकल्स, दैट इज आर्टिकल 5 से लेके 11 तक रिवाइज करो, प्लस आप सिटीजनशिप एक्ट 1955 को रिवाइज करो। ठीक है, और ये दो चीजें आपका असाइनमेंट होगा आज का। Then on the ED's powers, enforcement directorate को हमने बहुत ही डीपली डिस्कस किया हुआ है इससे पहले भी और आज भी थोड़ा सा और देखेंगे। ठीक है, और हमने ये डिफरेंस भी देखा है that how ED officials are different from police officers, और पुलिस ऑफिसर का लिया हुआ स्टेटमेंट कोर्ट में पेश नहीं होता है, ईडी ऑफिसर का लिया हुआ स्टेटमेंट कोर्ट में पेश हो सकता है। This is a legal document and how judiciary has to continue its interference in the money laundering cases. और दोनों चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। ईडी का कहाँ पे जीएस थ्री इकोनॉमी का सेक्शन एंड इकोनॉमी में पर्टिकुलरली इकोनॉमिक क्राइम्स, ठीक है, प्लस जीएस थ्री में ही इंटरनल सिक्योरिटी, ठीक है, और इंटरनल सिक्योरिटी में भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है दैट फाइनेंशियल सिक्योरिटी और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम, ठीक है, और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम ग्रुप्स और organised groups plus money laundering, है ना।
तो such cases of money laundering, हवाला, ये सारे केसेस ऐसे हैं, या करप्शन, पीएमएलए, ब्लैक मनी, ये सब चीजें ऐसे हैं जो हमारे सिलेबस का कोर पार्ट है। तो इसलिए ईडी भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और न्यूज़ क्या थी? न्यूज़ ये थी दैट तमिलनाडु का एक मिनिस्टर है जिनका नाम है वी सेंथिल बालाजी, जिनको हाई कोर्ट ने बोला है that the arrest of this Senthil Balaji is legal by the enforcement directorate. और same was the case here कि अरेस्ट तो लीगल है ही, प्लस आप प्रायर जो है बेल नहीं कर सकते, एंटिसिपेटरी बेल भी नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? बिकॉज मनी लॉन्ड्रिंग एक ऐसा क्राइम है जो पहले पैसा यहाँ पे था, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ गया, फिर किसी ऑर्गेनाइजेशन में इन्वेस्ट किया, फिर उस ऑर्गेनाइजेशन ने दूसरी ऑर्गेनाइजेशन खोली, फिर उसने तीसरी ऑर्गेनाइजेशन में इन्वेस्ट करके फिर इस बंदे के पास वापस पैसा आया। तो this is all money laundering, it involves layers and layers and layers. ये क्राइम्स को समझना ही बहुत बड़ी बात है, और अगर आपने इस लेयरिंग ऑफ फंड्स को सिस्टमेटिक और वे में एनालाइज नहीं किया, इन्वेस्टिगेट नहीं किया, तो कोर्ट ने यहाँ पे हाईलाइट किया था इस चीज को, सुप्रीम कोर्ट ने, कि अगर ये एनालिसिस ठीक से करना है, if you do not want to get frustrated in this analysis, तो आपको प्री अरेस्ट बेल भी नहीं देना है, ठीक है। तो that is how high court has also highlighted this case of PMLA against Senthil Balaji. Done. अब Enforcement directorate के ऑफिसर्स और पुलिस में क्या अंतर है आपस में? तो there are unequivocal powers of arrest without a warrant, and the enforcement directorate officials, they uh, the dismissing such a contention, the court ruled that provisions have been restructured, और provisions ऐसे हैं enforcement directorate के officials को लेके that there is every possibility of abuse has been prevented, वो powers का abuse नहीं करेंगे। Plus, to provide the measures of prevention of money laundering, the act has also compelled banks to record the transactions very well. तो दो चार प्रोविजंस यहाँ पे कोर्ट ने हाईलाइट किए हैं about the PMLA act. First is कि ये प्रोविजंस, ये अब्यूज ऑफ पावर कि जो हमारे Enforcement directorate के ऑफिसर्स हैं वो अब्यूज ऑफ पावर भी ना करें, इसके प्रोविजंस भी है एक्ट में, 2002 के एक्ट में। Plus to prevent the money laundering there are enough provisions for banking companies, financial institutions and intermediaries also. However, there is a difference when it comes to arrest by a police officer and arrest by a uh, ED uh, officer. More important thing here is this Bedaquiline and the issue जो यहाँ पे हो रहा है टीबी को लेके और पेटेंट को लेके।
है ना। इस एडिटोरियल को अच्छे से समझेंगे। Bedaquiline इज ए ड्रग, ठीक है, और ये कौन सा ड्रग है? ये टीबी के काम आता है। और किस टीबी के काम आता है? जो टीबी ड्रग रेजिस्टेंट टीबी हो, ठीक है, जिस टीबी को किसी भी और दवा से आ, फर्क ना पड़े, आ, वो ठीक ना हो पाए, उस टीबी को का इलाज करने के लिए ये चीज है। एंड देन कम्स कि अभी क्या हुआ है, रिसेंट डेवलपमेंट क्या है कि 18 जुलाई को जॉनसन एंड जॉनसन, जे एंड जे, इनका जो पेटेंट था Bedaquiline को लेके वो खत्म हो गया। तो जॉनसन एंड जॉनसन ने एक कंपनी बनाई थी जिसका नाम था जैनसन फार्मास्यूटिकल्स, जिन्होंने फेज वन और फेज टू के क्लिनिकल ट्रायल्स किए थे। किसके? Bedaquiline टैबलेट के, दवा के। अब इन्होंने ट्रायल्स किए, बट इन ट्रायल्स में हेल्प किया था बहुत सारी पब्लिक फिलेंथ्रोपिक ऑर्गेनाइजेशंस ने, चाहे उसमें यूएस का इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ हो, वो institute of allergy infectious diseases TB alliance हो, वो बहुत सारे और ऑर्गेनाइजेशंस हो जिनने इनका हेल्प किया, ठीक है। But the problem here is, जब पेटेंट की बारी आ गई, जब पेटेंट की बारी आ गई तो उन्होंने बोला that this is our sole ownership and they adopted their patenting strategies. और ये कहानी शुरू हुई 2002 से और 2023 में जाके ये खत्म हो गया कि उनका जो पेटेंट था वो खत्म हो गया। Recently other TB drugs like linezolid have also decreased their prices over 90%. Why? Because there is this generic competition कि फाइजर के जो का जो पेटेंट था वो भी खत्म हो गया, किसको लेके? लिंजोलिड को लेके। तो वो वाला पेटेंट खत्म हो गया 2015 में। अब क्या होता है, जब किसी टैबलेट का, किसी दवा का, किसी केमिकल कंपोजिशन का पेटेंट खत्म हो जाए तब वो जेनरिक कैटेगरी में आएगी। और अगर आप देखो तो इंडिया में अगर यही चीज जेनरिक मेडिसिन में आ, इसको बनाया जाए और बेचा जाए तो it will be around 48 to 102 dollars for six months of the treatment, जबकि इसी का डबल प्राइस और which is three to six times lower than the current price which is globally be negotiated, कि दो सौ बहत्तर डॉलर्स पे अभी है ये ग्लोबली इसका प्राइस इस ड्रग का, तो ये डायरेक्ट नीचे आ जाएगा कहाँ पे, 48 डॉलर्स पे, ठीक है। तो that is why this ending of the patent and all is important. और इस न्यूज में एक चीज ये है कि Indian manufacturers manufacturers will now be able to supply affordable quality assured generic version of Bedaquiline in India. क्यों ऐसा कर सकते हैं? क्योंकि इंडियन पेटेंट ऑफिस ने रिजेक्ट कर दिया है क्या, second petition, this second patenting of this chemical. तो Johnson and Johnson has tried to just, एक बार पेटेंट एक्सपायर हो गया, पहला अटेम्प्ट हो गया, पेटेंट एक्सपायर हो गया, अब दूसरी बार वो क्या करते हैं, सेकंड पेटेंटिंग, ठीक है, कि हमारे पेटेंट को रिवाइज करो, और दूसरी बार उनको पेटेंट दिया जाता है। But India has rejected the patent. और अब जैसा अगर यहाँ पे देखो तो 34 कंट्रीज with high burden of TB, that is multi-drug resistant TB and TB HIV. This JJ has filed secondary patent over Bedaquiline, which were granted in 66 low and low middle income countries. वहां पे ग्रांट हो गया, but India has rejected it. ठीक है, 34 कंट्रीज ने ग्रांट कर दिया, but India has rejected it. Now the thing is कि टीबी कितना ही फेटल है डिजीज, तो TB is world's deadliest infectious disease, जो कि कोविड से पहले थी। Then each year around like half a million, that is पचास हजार लोग कम से कम मरते हैं इसकी बीमारी से। Plus there is around 10.4 million people who develop this drug sensitive TB every year. There is another version of TB जिसको बोलते हैं, ठीक है, कि लेटेंट टीबी, है ना, कि टीबी होता है बट तब तक नहीं नजर आता जब तक इम्यूनिटी आपकी खत्म नहीं हो जाती। तो most of the people living in India in its national public health emergency हो सकता है ये इंडिया के लिए, and globally India is a major contributor to the anti this uh, TB is actually the major contributor of antimicrobial resistance and this continues to be a public threat. तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये इशू और इसको समझना ज़रूरी है और इसको याद करना ज़रूरी है। आपके लिए असाइनमेंट होगा that what is a multi drug resistance, ठीक है, इसको थोड़ा सा याद रख लो। हॉलीवुड मूवीज बना रहा है साइंटिस्ट्स के ऊपर, ठीक है। Gyanvapi मॉस्क का again there is this dispute, not this dispute actually is there, dispute तो है ही, बट अभी इस डिस्प्यूट में क्या रिसेंट इशू हुआ है, uh, अभी ये क्यों न्यूज़ में है, क्योंकि जो कमेटी बनाई गई थी एएसआई की, जो वहाँ जाएगी, है ना, और Gyanvapi मॉस्क का सर्वे करेगी, वो कमेटी गई है वहाँ सर्वे करने के लिए। अब इशू क्या है? इशू ये है कि 1991 में एक लोकल ग्रुप ऑफ प्रीस्ट था जिनने बोला दैट uh, हमें परमिशन दिया जाए Gyanvapi मॉस्क में कम, uh, जो Gyanvapi कॉम्प्लेक्स है, जो ये मॉस्क है, उसमें वर्शिप करने का। क्यों वर्शिप करनी है वहां पे? बिकॉज दे सेड दैट जो काशी विश्वनाथ टेम्पल है, जो काशी विश्वनाथ टेम्पल है वो एक्चुअल में वहीं पे था पहले, and there are evidences that कि उस टेम्पल को डिस्ट्रॉय करने के बाद औरंगजेब हैज डिसाइडेड और Aurangzeb ordered his governor at that point of time to destroy the mosque, this uh, temple and built another, uh, built a mosque over there. ठीक है, अब औरंगजेब ने uh, uh, मंदिर हटा के मस्जिद बना दिया। This is the dispute and इस चीज को आप प्रूव करने के लिए there is this case going on.
तो सबसे पहला चीज़ ये था मैटर कि इसका जब पिटिशन कोर्ट ने अडॉप्ट किया which was at that time Allahabad High Court, और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उस टाइम पे बोला that the archaeological study of this complex should be stayed और videography of the survey of the mosque was ordered और अगेन uh, सो कुछ वुमेन आए उनने पिटिशन uh, डाला दैट मॉस्क के वॉल्स के ऊपर कुछ मूर्तियाँ हैं जिनको हमें पूजा करनी है, हमें उस चीज़ का परमिशन दिया जाए। However, uh, there is contention from the Muslim side also into this case कि uh, according to the Places of Worship Act 1991 एक तो आप वीडियोग्राफी मत कीजिए वहाँ पे, उसका वायलेशन होगा and all other contentions are there. But what actually is the history कि औरंगजेब in 1900 and in 1669 ordered the demolition of Vishweshwara temple uh, to uh, build this mosque. And this thing has been mentioned in 1937 में एक बुक लिखी गई थी जिसका नाम है History of Banaras, and uh, this book is written by A S Altekar, A L, it's Altekar, Altekar, ठीक है। And he writes in this book that how uh, this mosque was ordered to be uh, built, है ना। और ये सब चीजें हो गई। The plinth of the temple was left untouched and served as the courtyard of the mosque, and one of the uh, walls of the temple have become Qibla wall, ठीक है। तो इट सेड कि uh, एक वॉल अभी भी टेंपल का बचा हुआ है जो वेस्ट uh, की साइड में है, इस मॉस्क के वेस्ट के साइड में है। And there is one more claim that there is one Nandi bull, है ना। नंदी बुल किसके पास होता है? शिव जी के पास होता है, है ना, which is facing towards Gyanvapi mosque, है ना। Rather it should be facing towards what? The original sanctum of the sanctorum of the temple. कौन से टेंपल का? विश्वनाथ टेंपल का। तो जो बाहर विश्वनाथ टेंपल है उस टेंपल में जो नंदी बुल है it is facing towards Gyanvapi mosque, ठीक है, it's not facing towards the sanctum of the Vishweshwara temple. तो this is something which is believed कि एक्चुअल में अगर ये इधर फेस कर रहा है तो एक्चुअल टेंपल यहाँ पे था, वहाँ पे नहीं था। तो दीज आर सम इश्यूज, ठीक है, जिनको हमें मतलब समझना है कि एक्चुअल इशू क्या है, जस्ट टू अंडरस्टैंड कि एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या चल रही है और इशू क्या है और उसका हाँ, रिजल्ट क्या आया, ठीक है। Nothing as such too much important is there for us as upsc aspirants, rather than just to understand this thing कि कितना इंपॉर्टेंट है ये चीज़ और इसको समझना ज़रूरी है हमारे लिए uh, कि हमें इस चीज़ पे एटलीस्ट नज़र हो कि हो क्या रहा है वहाँ पे। Then comes a foreign visit by foreign minister. This Japanese foreign minister is uh, visiting India next week and uh, he will be discussing about Global South. अब ये ग्लोबल साउथ क्या है, plus Japanese Prime Minister Fumio Kishida has launched the Indo-Pacific policy. और इंडो पैसिफिक पॉलिसी, जापान का इंडो पैसिफिक पॉलिसी किस लिए है और इसका विजिट फॉरेन मिनिस्टर योशिमासा हायाशी, इनका विजिट यहाँ पे क्यों है? Just to increase the ties, enhance the ties with West Asia and African nations. Plus they have also this objective of checking the Sri Lanka's debt restructuring process, है ना, in fair and transparent way. Plus he will also work on the cooperation with India and Bangladesh for Bay of Bengal, North East India and industrial value chain concepts. तो ये दो चार चीजें हैं जहां पे ये बात करेंगे, ठीक है। अब इससे ऊपर हमें क्या देखना है, हमें ये देखना है दैट India Japan relations में क्या डेवलपमेंट्स हुए हैं अभी तक, और जापान में, जापान का अभी जो new plan for free and open Indo Pacific आया है, जिसको बोला जाता है एफ ओ आई पी, ये क्या है और ये क्यों है, ठीक है। और अभी अगर आप देखो तो ये क्या था, इसका नीड क्यों है, बिकॉज अगर आप देखो तो जापान ने ये चीज क्यों लाई, ठीक है। Why has Japan brought up this new plan? Because there are issues, there are geopolitical issues like Russia and Ukraine war, and there is Chinese assertiveness in South China Sea and East China Sea, and there are assertions and there are aggression. There is Japan, this Chinese aggression on the line of actual control, है ना, and aggression in Taiwan Strait, है ना। तो that is why <clears throat> the issue of free and open Indo-Pacific is there. Now अब free and open Indo-Pacific के लिए हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए rule based order plus territorial sovereignty. This should be the key goal, है ना? And this is the goal of this FOIP. This is the objective of Japanese plan. ठीक है, अब इंडिया का क्या रोल है इसमें? तो Japan believes that FOIP policy is a key for the stability and prosperity in international community <clears throat> which is there in Asia and Africa, and the two nations of Pacific and Indian Ocean. And Japan considers India as an indispensable partner. ठीक है, and this policy also highlights im-, uh, importance of ASEAN centrality. ठीक है, कुछ ही चीजें हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं, बट वो चीजें इतनी इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने ये चीजें अपने आंसर में लिख दी तो आई गारंटी यू कि आपके आंसर्स बिल्कुल डिफरेंट हो जाएंगे और उनमें बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। ठीक है, तो FOIP के फोर पिलर्स हैं और ये चीजें याद रखनी है। ठीक है, क्या क्या पिलर्स हैं इसके? Four pillars. First is principles of peace and rules for prosperity, then addressing challenges in Indo-Pacific way. Then fourth principle is multi-layered connectivity. And the fourth point is that extending efforts for security and safe use of sea to air. ठीक है, तो चार चीजें, चार की चार इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इसमें कोई भी, अ, कोताही नहीं करनी है, चार के चार प्रिंसिपल्स को याद रखना है। ठीक है, और इसमें क्या करेंगे हम इन चार प्रिंसिपल्स को एस्टैब्लिश करने के लिए, we will, uh, pursue for a rule based order, है ना, rule of law, rule of law pursue करेंगे। Then economic developmental programme should be there, G twenty principles and quality infrastructure, quality infrastructure investments आएंगी। देन इंडो पैसिफिक वे में क्या करेंगे हम, we will build what realistic projects bilaterally. Japan will build the bilateral projects and it will help in building the bilateral realistic and practical projects. Projects on climate change, food security, global health, and cyber security. ठीक है, तो ये चीजें याद रखनी है। प्लस मल्टी लेयर्ड कनेक्टिविटी में जापान क्या करेगा? मल्टी लेयर्ड कनेक्टिविटी में first of the all it will do first thing South East Asia, then South Asia and then South Pacific and the island countries. अब तीन चीजों पे ये काम करेगा, South East Asia, South Asia and South Pacific. अब पहला काम कहाँ पे करेगा? It will establish a hundred million dollar, hundred million fund for Japan ASEAN integration. ठीक है, this is known as Japan ASEAN integration fund. ठीक है, ये वाला फंड एस्टेब्लिश करेंगे। Second thing, they will also promote the Bay of Bengal and North East India value chain. अब ये इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए। And third thing is that Japan is developing this Palau International Airport terminal in the Western Pacific Ocean, and this is being uh, supported by Japan. And the major connectivity initiatives like East-West Economic Corridor, ठीक है, और क्या होगा यहाँ पे, East-West Economic Corridor, plus there will be Southern Economic Corridor, ठीक है, and Bay of Bengal Industrial Growth Zone, ठीक है, तो ये सब चीजें यहाँ पे होंगी। And the fourth most part and the fourth most pillar of this, uh, uh, Japan's FYP is that safe and secure sea to air travel. अब इसमें जापान क्या करेगा? The first thing is the strategic use of official development assistance. ठीक है, uh, this will implement the strategic use of official development assistance, and the maritime law enforcement agencies will be there for, and this Japan will help in the, uh, improving and the strengthening of the capabilities of maritime law enforcement agencies. ठीक है, तो सबसे important चीज है what? Maritime law enforcement agencies, और ये लोग को कैपेबिलिटी एनहांसमेंट करेंगे through official development assistance plus development cooperation charter and the guidelines for ODA. ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। And Japan has also announced a 75 billion dollar private public fund for infrastructure in Indo-Pacific region by 2030. 2030 तक यहाँ पे इतना ज्यादा इन्वेस्टमेंट करेगा जापान। डन। तो वापस आते हैं हम अपने एडिटोरियल पे। These are the points about India Japan relations and Global South. Global South is a, a term which is used for the southern nations. A different kettle of fish in uh, Jammu and Kashmir. So this is trout fish. ठीक है. This trout fish was uh, actually uh, brought into Kashmir by a Scottish man or uh, which by from Europe only, Scot, uh, this uh, Scotland only, and around 1800 trout eggs were brought in. Then now the production has increased a lot, and the Kashmiri uh, people who want actually uh, this fish now uh, to export this fish back to Europe, because this fish lives in the cold running water. इसको याद रखना है, किसमें? Cold running water. But इसमें एक इशू ये है कि अब प्रॉब्लम ये आ रहा है that ground water temperature is also increasing and this fish is uh, in Kashmir uh, because there are natural springs also, but nowadays uh, there is something called as recirculating aquaculture systems which depend on groundwater to create in-house ponds for trout farming. This is something which is being subsidized by the government. However, अगर वहाँ पे uh, uh, like uh, unregulated use of groundwater हो, तो then it can cause a problem and severe shortage of groundwater in such scenario. So this is something which uh, has to be taken care of by the by the uh, local government. However, this uh, trout fish is a bit important and the fishery industry is a bit important for India at large. ठीक है, हमारा बहुत सारा कल्चर ईस्ट का, Bengal, West Bengal, like Bihar and particularly North uh, Jammu and Kashmir and some uh, these uh, coastal states down there. तो सी uh, फूड का बहुत ही अच्छा कल्चर है इंडिया में। ठीक है, we have diversity of sea food, particularly this type of uh, fish, that is trout fish, which is which can actually 500 to 600 rupees kg in the local market. This can bring in gains.
And this is being said that trout will be the next product from the Kashmir after the Kashmiri apple, uh, after the uh, exports of the Kashmiri apple. So I guess uh, this is enough for this newspaper, and this is all in this newspaper. Uh, Odessa, ठीक है, the Odessa Cathedral, which has been attacked by the Russian, by Russia, because Ukraine has uh, set up itself for a counter offensive which has failed, and this UNESCO protected historical uh, city center, UNESCO protected historic city center is currently abrasion, और इसमें प्रॉब्लम्स uh, इसको डिस्ट्रॉय कर दिया है इन दिस अटैक। ठीक है, तो where is this actually located? ठीक है, दिस कैथेड्रल। तो the thing is this Google Earth has lost the connection, otherwise I would have shown you कि ये कैथेड्रल कहाँ पे है, ओडेसा सिटी कहाँ पे है। And yeah, that's that's it for today. I hope uh, you like this session and this is actually fruitful for you. And anyone who uh, tells you that कि हिंदू का एनालिसिस आधे घंटे में खत्म होना चाहिए, दो घंटे में खत्म होना चाहिए, एक घंटे में खत्म होना चाहिए, this is totally something which is a myth in uh, with respect to the newspaper. अगर आपको न्यूज़पेपर अच्छे से पढ़ना है स्टैटिक के साथ तो इट टेक्स टाइम। आप खुद से पढ़ो तो दो घंटे लग जाते हैं। ठीक है, आप इस डिस्कशन में आओ, one hour twenty minutes is the max which we have reached. Uh, today it might be a bit more, but yes, it's very much, very much, very much fruitful. ठीक है, आपके लिए असाइनमेंट होगा, what are red shirts and who were the yellow shirts in Thailand. ये दो कौन ग्रुप्स थे थाईलैंड में, और रेड शर्ट्स जो है ना, ये भी थाईलैंड में था, येलो शर्ट्स भी थाईलैंड में थे, बट रेड शर्ट्स एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन थी जो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में एक टाइम पे प्रोटेस्ट कर रहे थे। ठीक है, अब इनको उस टाइम पे क्या बोला जाता था, कौन था इनका लीडर और किसने ये रेड शर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन अरेंज की थी मॉडर्न हिस्ट्री में। बट यहाँ पे 2006 के रेड शर्ट्स और 2006 के येलो शर्ट्स थाईलैंड में कौन थे, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। जय हिंद, जय भारत। Nine zero three one zero three six seven one two ये हमारा नंबर है। आपको कोई भी दिक्कत हो आप इस नंबर पे कॉल कीजिए, मेरा नाम लीजिए and you will be connected to me. Thank you, thank you, thank you, thank you once once again.